आज हम संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे और आप सभी जानते हैं कि अंग्रेजी में संज्ञा को नाउन कहते हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संसार में उपस्थित सभी चीजें, वस्तुएं किसी न किसी नाम से जानी जाती हैं। इसी नाम से उनकी पहचान होती है और यही नाम संज्ञा कहलाते हैं। अगर आप अपने चारों ओर नज़र दौड़ाएं तो आप पाएंगे कि संसार में कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु ऐसी नहीं है जिसका नाम ना हो। प्रत्येक वस्तु का कोई ना कोई नाम है और यही नाम जो हैं वह संज्ञा कहलाती हैं। वस्तुएं और चीज़ें संज्ञा नहीं कहलाती, उनके नाम संज्ञा कहलाते हैं। जैसे पक्षी, ये एक जाति है और इस जाति के अंतर्गत सभी पक्षी आ जाते हैं। गुस्सा भाव है और गुड़गांव स्थान का नाम है। ये सभी संज्ञा हैं। संज्ञा के पांच भेद हैं। ध्यान रखें कि संज्ञा के पांच भेद हैं, जिनमें से तीन भेद छोटी कक्षाओं में पढ़ाए जाते हैं, लेकिन बड़ी कक्षाओं में पांचों के पांचों भेद बताए जाते हैं। पहला भेद है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा, तीसरा भाववाचक संज्ञा, चौथा समूहवाचक संज्ञा और पांचवां द्रव्यवाचक संज्ञा। पहले व्यक्तिवाचक संज्ञा देखते हैं। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति विशेष, वस्तु विशेष, स्थान विशेष का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे भारत, रामचरितमानस, कुतुब मीनार, महात्मा गांधी आदि। विद्यार्थी इस बात पर ध्यान दें कि व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत जो नाम आते हैं वे विशेष होते हैं, संख्या में एक होते हैं, उन्हें बहुवचन में नहीं बदला जा सकता। जैसे यहाँ भारत का उदाहरण दिया गया है, भारत एक है, रामचरितमानस रामचरितमानस भी एक है, कुतुब मीनार भी एक है और महात्मा गांधी भी एक हैं। इन सभी नामों को बहुवचन में नहीं बदला जा सकता। अतः स्पष्ट है कि दिया गया नाम अगर संख्या में एक है तो वह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। जातिवाचक संज्ञा, जिस शब्द से किसी प्राणी, वस्तु की समस्त जाति का, यहाँ ध्यान दें कि एक नाम लेने से पूरी की पूरी जाति का बोध हो जाए, वर्ग का बोध हो, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे बकरी, बरगद, आलू, नदी, पेड़ आदि। यहाँ बकरियों की संपूर्ण जाति का बोध केवल एक बकरी कह देने से ही हो जाता है। ये इसकी पहचान है। यहाँ ध्यान दें कि ऐसे नाम या संज्ञा शब्द जिन्हें बहुवचन में बदला जा सके, वे सभी नाम जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं, जबकि व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत जो नाम आते हैं उन्हें बहुवचन में नहीं बदला जा सकता। वे किसी व्यक्ति विशेष या वस्तु विशेष के नाम होते हैं। जैसे पेड़ पेड़ों, बकरी बकरियों, लड़की लड़कियां, नदी नदियां आदि। यहाँ विद्यार्थी ध्यान दें कि सब्जी और फलों के नामों को जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही रखा जाएगा, क्योंकि ये संख्या में अनेक होते हैं, जैसे केला, भिंडी, मूली, अमरूद, पीपल आदि। ऐसे ही यहाँ आप ऊपर देखेंगे बरगद कह देने से बरगद केवल एक नहीं है, ऐसे ही आलू संख्या में अनेक हैं, तो इसलिए ये जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आएंगे। यहाँ विद्यार्थी इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो संख्या में अनेक होते हैं वे सभी जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। उपरोक्त सभी शब्द एक का बोध कराते हैं, लेकिन संख्या में अनेक हैं। बरगद शब्द देखने में एक है, लेकिन इसके अंतर्गत अनगिनत बरगद के पेड़ आ जाएंगे। जैसे भिंडी, मूली आदि, इन शब्दों का प्रयोग अनेक के लिए ही किया जा रहा है। ये एक नहीं है, अनेक हैं, इसलिए इन्हें जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही रखा जाएगा। जब कोई जातिवाचक संज्ञा शब्द जाति प्रकट न करके किसी विशेष व्यक्ति का बोध कराता है, तब वह व्यक्तिवाचक संज्ञा बन जाता है। ध्यान दें, कोई भी शब्द जो जातिवाचक संज्ञा है लेकिन वह जाति प्रकट न करके विशेष व्यक्ति का बोध कराता है, तब वह व्यक्तिवाचक संज्ञा बन जाता है। जैसे गांधी जी, पंडित जी, ये दोनों ही शब्द जातिवाचक हैं, लेकिन गांधी जी कह देने से एकदम से समझ आ जाता है कि महात्मा गांधी की बात हो रही है। पंडित जी कह देने से समझ में आ जाता है कि जवाहरलाल नेहरू जी की बात हो रही है। तो इनका प्रयोग महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू जी के लिए ही किया जाता है, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। भाववाचक संज्ञा, जिन शब्दों से पदार्थों की अवस्था, गुण, दोष, भाव, दशा या धर्म का आदि का बोध हो, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे बुढ़ापा, मिठास, बचपन आदि।
प्रेम, दया, त्याग, साहस, घृणा, क्रोध, ईर्ष्या, लोभ आदि मूल भाववाचक शब्द हैं, लेकिन अधिकांश भाववाचक शब्द यौगिक होते हैं। यौगिक कौन से शब्द होते हैं? जो शब्द दो शब्दों या शब्द व शब्दांश के मेल से बनते हैं, वे यौगिक शब्द कहलाते हैं। जिन्हें शब्दों या प्रत्ययों आदि से जोड़कर बनाया जाता है। कुछ प्रमुख भाववाचक संज्ञा शब्द बनाने वाले प्रत्यय हैं। आवट, आहट, आई, इमा, इयत, ई, त्व, ता, पन आदि। आवट से बना बनावट, आहट घबराहट, आई चढ़ाई, इमा मधुरिमा, इयत इंसानियत, ई चोरी, त्व मनुष्यत्व, ता पशुता, पन बचपन आदि। कुछ भाववाचक संज्ञा शब्द जब बहुवचन में बदल जाते हैं, ऐसे में उनका बहुवचन रूप जातिवाचक संज्ञा कहलाता है। जैसे कठिनाई भाववाचक संज्ञा है, लेकिन इसका जो बहुवचन रूप है कठिनाइयां, वह जातिवाचक संज्ञा है। समूहवाचक संज्ञा, वे संज्ञा शब्द जिनसे समूहों का बोध होता है, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे दल, गुच्छा, जुलूस, झुंड आदि। अब आप यहाँ पर ध्यान दें कि दल कह देने से यह एक वचन सा प्रतीत हो रहा है, लेकिन दल के अंतर्गत एक बहुत बड़ा समूह है। गुच्छा, अंगूरों का गुच्छा एक गुच्छा है, लेकिन उस गुच्छे के अंदर बहुत सारे अंगूर हैं, अंगूरों का एक समूह है ये, तो इसलिए यह समूहवाचक संज्ञा है। शब्द एक है लेकिन उसके अंतर्गत अनेक आ जाते हैं, तो वह समूहवाचक संज्ञा कहलाता है। द्रव्यवाचक संज्ञा, वे संज्ञा शब्द जिनसे किसी द्रव्य या पदार्थ आदि का बोध होता है, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे पानी, दूध, दाल, चावल, तांबा आदि। संज्ञा के विकार, संज्ञा की रूप रचना लिंग, वचन और कारक के कारण बदल जाती है। इसी कारण लिंग, वचन तथा कारक को संज्ञा के विकार या विकारक तत्व कहा जाता है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं लिंग, वचन और कारक के बारे में बताऊंगी।
मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मधु कलश चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।